मेरे फौजी भाइयों और भविष्य में बनने वाले फौजी भाइयों को मेरा क्रांतिकारी जय हिंद। उम्मीद है आप सबकी अच्छी तैयारी चल रही होगी और आप सब बहुत मेहनत से लगे हुए होंगे। मुश्किल चाहे जो भी हो, हम फतेह करके ही रहेंगे और इसी तरह आगे बढ़ते रहेंगे। और मैं आपके साथ ravi anil wisdom study में स्वागत करता हूँ। और आज से मैंने स्पेशल आर्मी एग्जाम के लिए एक विशेष सीरीज शुरू की है, जिसमें मैं आपके लिए लेकर आया हूँ मिक्स क्वेश्चन, जिसमें गणित के लगभग पंद्रह से बीस क्वेश्चन का अभ्यास कराया जाएगा। तो इसी तरह के वीडियो के लिए आप मेरे साथ जुड़ जाइए। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये ज़रूर पसंद आएगी। चलिए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। तो देखिए पहला प्रश्न क्या है, निम्नलिखित अनुक्रम का अगला पद ज्ञात करो। ये सीरीज आपकी देखिए, ये है बारह, ये तीन, ये छः, माइनस छः, और आगे कह रहा है कि अगला पद क्या होगा। तो देखिए मेरी बात सुनिए, हम बारह से कहाँ पर आए, तीन पे। कितने कम किए हैं हमने, कम किए हैं नौ, कम किए हैं इसलिए मैंने क्या कर दिया है, माइनस का चिन्ह लगा दिया है। अब तीन से हम माइनस छः पे पहुँचे हैं। अब पहली बात तो ये देखिए कि तीन से माइनस छः, माइनस का मतलब होता है जीरो से भी छोटा, तो तीन से माइनस छः में जाने के लिए हमें कहाँ क्या क्या करना पड़ेगा। देखिए हमें जाना पड़ेगा दो पर, फिर एक पर, फिर जीरो पर, और फिर माइनस में एक, माइनस में दो, इसी तरह कहाँ तक जाना पड़ेगा छः। तो माइनस के छः तक ये किस संख्या होंगी, छः और तीन ये, तो कितना कम होंगे, माइनस के नौ। अब माइनस के छः से फिर नौ कम करना है। अब जब माइनस के छः से और जाओगे तो आप पहुँच जाओगे माइनस के नौ और छः कितने हो गए, पंद्रह पे। तो इसका आंसर क्या होना चाहिए, पंद्रह। उम्मीद है समझ में आया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। दो नल एक टैंक को क्रमशः दस घंटे और पंद्रह घंटे में भरते हैं। यहाँ देखिए क्या लिखा है, भरते हैं, मतलब पानी जा रहा है। यदि दोनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए, क्या खोल दिया जाए, एक साथ खोल दिया जाए, तो टैंक को भरने में कितना समय लगेगा। तो देखिए मान लीजिए एक नल को मैंने ए मान लिया और एक नल को मान लिया बी। तो पहला नल कितना भर रहा है, दस घंटे में, तो इसको बराबर रख दिए दस, और दूसरा कितने भर रहा है, पंद्रह में। अब देखिए ये समय ही तो है, घंटे ही तो हैं, तो इनका ले लीजिए क्या, एलसीएम ले लीजिए। दस और पंद्रह का एलसीएम क्या होगा, तो इसका एलसीएम होगा तीस। अगर एलसीएम भी नहीं आता तो आप इसे पेन के अपने कॉपी और पेन पर कर सकते हो, ठीक है। देखिए ये दस से कितनी बार कटा, तीन बार कटा, और ये पंद्रह कितनी बार कटा, दो बार कटा। तो इनकी क्षमता कितनी हुई, इसका मतलब हुआ कि एक घंटे में इतने इसने कितना पानी डाला ए ने, ए की क्षमता कितनी है तीन। इसका मतलब ये हुआ कि एक घंटे में ए ने तीन पानी डाला और बी ने एक घंटे में कितना पानी डाला है, दो। तो दोनों ने एक घंटे मतलब साथ मिलकर कितना डालेंगे एक घंटे में, पाँच। तो ये अगर एक घंटे में पाँच डालेंगे तो टोटल समय कितना लग जाएगा, पाँच से काट दीजिए, कितना हो गया, छः। और आप ऑप्शन देखेंगे तो जीरो पाँच जीरो छः, ये है आपका बी ऑप्शन। तो इसी तरह देखते रहिए, हमारे साथ बने रहिए। अगला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन है, ये आपको इसका पद का हल करना है। तो देखिए ये पद ये दिया है, क्या दिया है कि टू पॉइंट नौ मतलब दो दशमलव नौ गुणा सात दशमलव जीरो पाँच गुणा अंडर रूट में क्या है दो सौ छप्पन बट्टे चार का वर्ग। अब देखिए पहले तो इसे हम इस तरह से लिख सकते हैं, इस तरह से, तो चार का वर्ग कितना हो गया, सोलह हो गया। अब एक बात, अब थोड़ी देर के लिए मान लीजिए कि यहाँ पर पॉइंट नहीं है, तो ये कितना बचा ऊपर, उनतीस बचा, केवल उनतीस। अब ये पॉइंट था तो कितने, एक पॉइंट के बाद कितनी संख्या, एक, तो आप लिख सकती है, आप इसके नीचे लगा सकते हो दस, ये आप कर सकते हो, ठीक है। अब उसके बाद सात सौ पाँच मान लीजिए, क्योंकि हमने थोड़ी देर पहले माना कि पॉइंट है ही नहीं। अब क्या है, पॉइंट के बाद दो जीरो, तो आप दो जीरो लगा सकते हो। देखिए आगे लगा लो पीछे लगा लो, कोई फर्क नहीं पड़ता कहीं भी, ठीक है। चलिए और फिर देखिए गुणा, अब ये अंडर रूट संख्या, जब कोई संख्या अंडर रूट में होती है तो वो कहती है कि मैं किसी का वर्ग हूँ, मुझे बाहर निकालो। तो ये किसी का क्या है, वर्ग है। अब हमें ये वर्ग निकालनी है बाहर। हमें कैसे पता चलेगा कि किस संख्या किस समथिंग है, तो हमें पता है कि पंद्रह का वर्ग क्या होता है, दो सौ पच्चीस। तो ये लगभग लगभग एक ज़्यादा होगी या दो ज़्यादा होगी, तो हम छः का मान लेंगे सोलह का, तो छः चिलम छत्तीस। ये हमें कंफर्म पता चल गया कि ये कितने का वर्ग है, सोलह का वर्ग है। तो हम अंडर ये हटाएंगे और डायरेक्ट क्या रख देंगे, सोलह। तो देखिए इस सोलह से ये सोलह कट गई, कट गई नहीं कट गई। तो अब क्या बचा, अब देखिए अगर कोई कंडीशन ऐसी बन जाए कि नीचे जीरो आ जाए तो कभी भी गुणा मत, वो काटना मत, हमेशा गुणा कर लो। अब देखो नीचे क्या बचेगा, नीचे बचेगा एक हज़ार, ठीक है, एक हज़ार बचेगा। अब उनतीस का सात सौ पाँच में आपको गुणा करना है। अब गुणा करना है तो कैसे करोगे, उनतीस का सात सौ पाँच में तो ऐसे कर सकते हो, सात सौ पाँच और ये आ जाएगा आपका उनतीस। अब इसको हल करेंगे, अब मैं हल तो नहीं कर सकता लेकिन आपका आंसर आ जाएगा बीस चार चार पाँच, इस तरह से आ जाएगा, ठीक है, इस तरह से आ जाएगा। हमारा आंसर आया था नीचे एक हज़ार थे, अभी देखा हमने, ठीक है, और ऊपर आया था बीस चार चार पाँच। अब एक बात बताइए, नीचे जीरो कितने हैं, तीन, तो आप कुछ मत करना, इस संख्या में तीन संख्या पहले पॉइंट लगा दो। तो कहाँ पॉइंट लग जाएगा, इसके बीच में लग जाएगा बीस पॉइंट, ये आ जाएगा आपका पॉइंट। तो आपका आंसर हो गया बीस पॉइंट चार चार पाँच। तो आपका आंसर क्या होगा, डी। तो ये क्वेश्चन भी आपको मुझे उम्मीद है समझ में आ गया। तो ये आपको ध्यान रखना है। ये कहता है कि मैं किसी का वर्ग हूँ, अगर किसी संख्या पर रूट चढ़ रहा है तो इसे रूट कहते हैं और हिंदी में कहते हैं वर्गमूल। वर्ग में और वर्गमूल में बहुत अंतर होता है। ये चढ़ रहा है तो इसका वर्ग है और ये चढ़ रहा है तो वर्गमूल है, ठीक है, अंतर समझ में आया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
चौथा सवाल है कि दो संख्याओं का लासा, इसे हम कह सकते हैं लघुत्तम समापवर्तक। हिंदी में क्या बोलेंगे? लघुत्तम समापवर्तक मतलब एलसीएम। कितना है? ग्यारह सौ चौंतीस। और मासा कितना है, मतलब एचसीएफ कितना है? अठारह। यदि उनमें से एक संख्या एक सौ बासठ है तो दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए। कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, रेलवे में पूछा गया है, पुलिस में पूछा गया है और आपकी आर्मी तो पूछती पूछती है। तो देखिए इसके लिए एक छोटा सा, आप छोटा सा ये चीज़ रख लीजिए याद, फॉर्मूला टाइप का, कि पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या, मतलब पहली संख्या का गुणा और दूसरी संख्या गुणा किसके बराबर होगा, उस संख्याओं के एलसीएम, मतलब होती है किसके, एलसीएम के और एचसीएफ के, किसके, एलसीएम के और एचसीएफ के। तो जो आपको दिया अब इसमें फिट कर दो। तो तीन चीज़ तो आपको दी है, एक ये लासा और एक मासा और एक संख्या दी है। तो आपको लासा दिया है, मासा दिया है और आपको एक संख्या और दूसरी संख्या पूछी, तो ये तो बहुत सिंपल हो गया। अब इसमें रख दो हम, तो पहली संख्या हमें दी है एक सौ बासठ दी है तो रख दो एक सौ बासठ। दूसरी संख्या दी नहीं है तो दूसरी संख्या ऐसी रहने दो, दूसरी संख्या ऐसी रहने दो, बराबर लासा कितना दिया है, ग्यारह सौ चौंतीस दिया है, ठीक है, और मासा कितना दिया, अठारह। अब एक काम कर सकते एक काम कर सकते हैं कि ये गुणा है, इधर ये गुणा हो रहा है इस संख्या के, तो इधर जब हम इधर इसको लाएंगे तो क्या हो जाएगा, भाग हो जाएगा। ये तो हम जानते हैं, ये तो हम जानते हैं। चलिए भाग दे दो इसमें, तो यहाँ से क्या कर सकते हैं, दो बराबर हो जाएगा आपका ग्यारह सौ चौंतीस इंटू अठारह और एक सौ बासठ। तो देखिए मुझे, मुझे याद है कि अठारह निम्मे, अठारह निम्मे एक सौ बासठ होते हैं। कितने होते हैं, एक सौ बासठ होते हैं। इसलिए मुझे, मैंने पहाड़ा याद कर रखा है इसलिए मैंने काट दिया। आप दो से काट सकते हो, तीन से काट सकते हो, ठीक है। अब ये नौ से इसको काट दो, तो नौ एकम नौ, दो बचे, अब ये तेईस हो गए, तो कितने बचे, नौ दूनी अठारह, कितने बचे पाँच, तो ये चौवन हो गए, नौ छः चौवन। तो आपकी दूसरी संख्या कितनी आई है, एक सौ छब्बीस। और एक सौ छब्बीस किस ऑप्शन में है, ये है आपका ए। तो आपका आंसर होना चाहिए एक सौ छब्बीस, मतलब ए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है कि ए एक कार्य को, एक कोई व्यक्ति है जिसका नाम ए है, एक कार्य को पंद्रह दिन में पूरा करता है, बी उसी कार्य को तीस दिनों में पूरा करता है, ठीक है, ये बात समझ में आ गई हमें। आगे कह रहा है ए और बी दोनों, ये पॉइंट आपको देखना है पेपर में, दोनों मिलकर उस कार्य को करने में कितने दिनों, कितने दिन लेंगे या कितने दिनों में पूरा करेंगे। तो देखिए सेम वही है जो हमने कर दिया था पानी वाला, टंकी वाला किया था ना, वही। तो ए का, ए कितने दिन में कर रहा है पंद्रह, बी कितने में कर रहा है, बी कर रहा है आपका तीस दिनों में। तो दोनों का ले लो आप एलसीएम। अब जब दोनों का एलसीएम लेंगे तीस और पंद्रह का लासा, तो आप आसानी से तीस लगा सकते हो। इसको दे दो भाग, तो पंद्रह से ये तीस कितनी बार घटे, दो बार, और ये कितनी बार कटा, एक बार, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि जो ए है वो ए की क्षमता कितनी है एक दिन, एक दिन में दो कर पा रहा है, और बी की क्षमता एक दिन में कितनी है, एक। तो दोनों की एक दिन में क्षमता कितनी हुई, तीन। दोनों की एक दिन की क्षमता कितनी हुई, तीन। अब तीन से भाग दे दो, क्योंकि दोनों से करा रहा है ना, तो कितने दिन लगेंगे, तीन से भाग देंगे तो दस दिन लगेंगे दोनों को पूरा करने में। आपका आंसर क्या होना चाहिए, बी ऑप्शन, मतलब दस। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या होता है। ये क्वेश्चन देखिए बहुत ही मज़ेदार, निम्नलिखित भिन्न का शुद्धतम अंकीय मान चुनिए। ये भी क्वेश्चन अगर आ जाए तो आप देख दो, छोड़ दोगे, क्योंकि यहाँ पॉइंट लग रहा है, यहाँ पॉइंट लग रहा है, यहाँ पॉइंट लग रहा है। आपको पॉइंट से नहीं डरना है, उसके लिए मैं हूँ। देखिए कैसे, यहाँ लिखा है दो बट्टे तीन। इसका मतलब मैं आपसे कहूँ, जब आपको परीक्षा में कोई टीचर नंबर देता है तो आपको नंबर ऊपर लिखे जाते हैं और टोटल लिखा जाता है नीचे, मतलब सौ में से क्या आए आपके दस नंबर। इसी प्रकार मैं कह सकता हूँ, मैं क्या कह सकता हूँ कि जो संख्या है दो बट्टे तीन, ये वाली, इसका मतलब क्या हुआ कि तीन में से दो आपके नंबर आए। या फिर मैं इसे ऐसे कह सकता हूँ कि तीन का भाग किसमें दिया जा रहा है, दो में। जब तीन का भाग दो में दिया जा रहा है तो मेरे भाई क्या होगा, तो दे दीजिए तो तीन एकम तीन, पहली बात तो जाएगा नहीं, तो आपको क्या लगाना पड़ेगा, पॉइंट लगाना पड़ेगा। तो पॉइंट लगा दिया, यहाँ बीस हो गए। अब तीन से कितनी बार घटेगा, छः बार, बिल्कुल ठीक है। अब छः दिए अठारह, अठारह घटा दिए, कितने बचे, दो। अब फिर वही कंडीशन आ गई, पॉइंट हमारा लग रहा है, फिर जीरो लगा लीजिए, अब फिर छः लगा लीजिए। मतलब हम कब कितना भी हल करें, हम पूरे जीवन का हल करते रहें, मोबाइल कितना भी चला लें, फिर भी ये छः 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 कभी नहीं रुकेगा। जब ऐसी कंडीशन आ जाए और ये सवाल आगे रुके ही ना, तो हम इस पर क्या करते हैं, केवल इस पर बार लगा देते हैं। मतलब इस तरह को हम यहीं पर रोक सकते हैं बार लगाकर। तो ये सवाल आपका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। ये आपका यहीं रुक गया है, मतलब ये गलत हो गया, रुकना नहीं चाहिए। अगर रुक रहा है तो आपका इनमें से होता है, अगर नहीं रुक रहा तो उस पर कहीं ना कहीं आपको बार देखना चाहिए कि किसी ऑप्शन में बार तो नहीं मिल रहा। अगर बार मिल रहा है तो ठीक है आपका ऑप्शन, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है ये, इस क्वेश्चन में अपने आप को मानिए कि आप मतलब खुद को मैं, आप क्या किया, आपने क्या किया, एक सौ चालीस रुपये में कोई चीज़ खरीद के लाए, ठीक है, एक सौ अड़सठ रुपये में बेच दी। भैया एक सौ चालीस में तो आपने खरीदी है और एक सौ अड़सठ में बेच दी, बहुत चालू निकले, फ़ायदा कर लिया। कितने का फ़ायदा कर लिया वही पूछा है, लाभ परसेंट क्या पूछा है, कितने का फ़ायदा कर लिया। तो बताइए एक सौ चालीस की लेके आए आप, कितने का फ़ायदा कर लिया, तो आपने कर लिया अट्ठाईस रुपये का फ़ायदा कर लिया। कितने पे कर लिया वो आपको नीचा, जिस प्रकार से हम हमारे टीचर्स होते हैं वो नंबर देते हैं ना कितने में से कितने, तो अट्ठाईस का फ़ायदा कर लिया कितने में आप खरीद कर लाए, उससे आप हमेशा तुलना कीजिए, मतलब क्रय मूल्य से हमेशा तुलना कीजिए। और परसेंट के लिए सौ से गुणा कर दीजिए, एक जीरो से एक जीरो और चौदह से ये कितने बढ़ गए दो बार, और दो का गुणा करेंगे दस में तो कितना आएगा बीस, और आपका बीस परसेंट किस ऑप्शन में है बताइए, ये है आपका डी। समझ में आना चाहिए, नहीं आए तो वीडियो को फिर से देखिए, रिवर्स करिए, और लेकिन समझना आना चाहिए, समझना ज़रूरी है। चलिए अगला क्वेश्चन है, देखिए ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि उस घन का आयतन ज्ञात करो जिसकी एक भुजा की लंबाई कितनी हो, एक मीटर। घन क्या होता है, ये जो आपको चित्र दिख रहा है ये आपको घन है, ये आपका क्या है घन, जिसकी चारों भुजाएं बराबर हैं, लेकिन आपको डिब्बा सा दिख रहा है, ये घन है। तो पूछ रहा है कि इसमें क्या हो सकता है, तो देखिए इस क्वेश्चन में याद रखने की चीज़ ये है कि जो एक मीटर होता है वो आपको पता होना चाहिए कि दस की घात दस की घात छः सेंटीमीटर क्यूब के बराबर होता है। ठीक है, तो यहाँ से हमारा क्या हुआ, ये हो गया, ये ऑप्शन हो गया। और आपको ये याद रखना चाहिए कि एक मीटर में होता है दस की घात माइनस नौ क्या क्यूबिक किलोमीटर, मतलब ये भी ठीक है, क्या है ये भी ठीक है। और ये तो है पता, आपको पता ही होना चाहिए कि एक मीटर में दस क्या होना चाहिए, दस क्यूबिक मीटर। तो आपका आंसर होगा all of the above option are correct, मतलब सभी दिए गए ऑप्शन सभी सही हैं। चलिए ये आपको याद रखने वाला क्वेश्चन होता है, कुछ क्वेश्चन ऐसे आ जाते हैं जो याद रखने ही होते हैं, तो उनमें से एक क्वेश्चन ये है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन है कि रूट में, मतलब पूरे रूट में कि 225 की दो सौ पच्चीस बटे दो सौ नवासी सरल करो। देखिए अगर मैं आपसे कहूँ कि आप 20 तक या 25 तक वर्ग याद कर लो तो मैं आपसे गलत नहीं कह रहा हूँ। आपको अब आपको ऐसे प्रश्न करने हैं तो आपको 25 तक वर्ग तो याद करने चाहिए और कम से कम 20 तक घन याद कर लेने चाहिए, अगर ऐसे प्रश्न जल्दी और अच्छी तरह से सरल करने हैं तो। ठीक है, अब गुणा करने में तो आपको टाइम लगेगा, इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप वर्ग और घन याद कर लीजिए, तो ऐसे प्रश्न सरल हो जाते हैं। देखिए कैसे सरल हो जाते हैं, देखिए ये पूछ रहा है 225, मैंने क्या बताया था, कोई संख्या अगर रूट में है तो वो क्या कहेगी कि भैया मुझे बाहर निकालो, मैं यहाँ नहीं रहने वाली, मतलब मैं किसी का क्या हूँ, वर्ग हूँ, मुझे बाहर निकालो। तो अभी अभी देखा हमने कि 225 था, वो किसका वर्ग था, 25 का, सॉरी 15 का, किसका था, 15 का।
और जो दो सौ नवासी था वो किसका वर्ग है, ये आपको देखना पड़ेगा। देखिए ये है आपका सत्रह का, क्योंकि सात का सात में दो बार गुणा करेंगे तो सत्तू सत्तू उनचास, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन ए। देखिए ऑप्शन से कर सकते हैं कि किसी संख्या को अगर दो बार गुणा करें तो हमें क्या मिलेगा, वर्ग, और किसी संख्या को तीन बार गुणा करें तो क्या मिलेगा, घन, यही तो होता है। तो देखो ऑप्शन से करके देखें, सात पीछे की संख्या गुणा करके देख लो, अगर यहाँ पे सात का गुणा सात बार करेंगे तो नौ आना चाहिए, तो आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है। यहाँ करेंगे नहीं मिल रहा, यहाँ करेंगे मिल जाएगा, यहाँ नहीं मिलेगा। तो आपके पास दो ऑप्शन तो गलत हो गए, दो ऑप्शन बचे, तो आपको ऊपर वाला देखना चाहिए क्या पच्चीस का वर्ग आपको याद ही होता है, छः सौ पच्चीस होता है, तो ये आपकी ये भी गलत कर सकते हो, केवल केवल क्या होगा, ए ऑप्शन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन है एक मीनार की, मीनार का मतलब होता है कोई बिल्डिंग मान लो, कोई घर मान लो, कुछ भी मान लो, टावर मान लो, एक मीनार की छाया मीनार की ऊंचाई के बराबर है, मतलब इसकी ऊंचाई कितनी है, ये मान लो आर मान लो, तो इसकी जो छाया है वो कितनी मान लो, ये भी आर ही होगी, कितनी होगी, आर। तो ये देखिए, तो देखने के स्थान से मीनार के शिखर, शिखर का मतलब होता है मीनार का सबसे ऊंचा भाग, मतलब चोटी, शिखर तक का कोण क्या होगा, मतलब मैं यहाँ पर खड़ा हूँ, अगर मैं इसे यहाँ से देखूँ तो इसके बीच में कितने का कोण बनेगा। हम जानते हैं एक सीधी रेखा है और इस पर कोई कोण बनेगा तो कितने का होगा, वो बनेगा एक सौ अस्सी का। अगर कोई रेखा है और इस तरह से जाती है लंबवत तो वहाँ बनता है नब्बे डिग्री का, और इस तरह से जाती है नब्बे डिग्री को आधा करते हुए तो वहाँ बनता है पैंतालीस, तो पैंतालीस का बनना है यहाँ भी, तो आपका आंसर क्या होगा, बी। चलिए अगला क्वेश्चन है, देखिए ये क्वेश्चन देखिए, ये कह रहा है एक्स स्क्वायर माइनस सोलह एक्स, ये एक्स है ठीक है, गुणा नहीं है, सोलह एक्स प्लस तिरसठ बराबर जीरो है, तो इसको एक्स का मान पूछ रहा है, एक्स की जगह क्या हो सकता है। तो देखिए एक्स का मान पूछ रहा है, तो देखिए कैसे करेंगे, ये जो आपको समीकरण दिखा रहा है ना, तिरसठ तिरसठ दिख रहा है, अब तिरसठ के आगे कौन सा चिन्ह लग रहा है, प्लस, तो प्लस को देखते हुए फिर तिरसठ के ऐसे टुकड़ा कीजिए कि बीच में जिनका अंतर कम हो, पहली बात तो जिनका अंतर कैसा हो, कम हो, मतलब मासा एक हो, और जोड़कर कितना आ जाए, सोलह आ जाए। तो करिए, और हम करेंगे सात सात निम तिरसठ, जोड़कर कितना आ रहा है, सोलह, और गुणा करने के बाद कितना आ रहा है, तिरसठ। तो आपकी एक एक्स का मान हो गया सात और दूसरे एक्स का मान हो गया नौ। ट्रिक के साथ अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक कीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन है, तो आपका आंसर यहाँ देखिए कौन सा हो जाएगा, सात और नौ, मतलब डी, बिना हल करे, मतलब ट्रिक से। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन देखिए, ये एक श्रेणी दी है आपको, आठ, सत्ताईस, चौंसठ, एक सौ पच्चीस, दो सौ सोलह और तीन सौ तैंतालीस। मैं फिर से रिकमेंड करूंगा आपको घन और वर्ग तो याद होने चाहिए।
नहीं याद तो इतनी मेहनत कर लो भैया, और कर लो थोड़ी सी, क्या हो गया। चलिए ये देखिए आठ, हमें ऐसा ही लग रहा कि आठ किसका वर्ग होता है, किसी का वर्ग होता है? नहीं, घन होता है दो का, कॉमा। ये सत्ताईस किसी का वर्ग नहीं होता, क्या होता है? तीन का घन। चौंसठ वर्ग तो होता है लेकिन हमें सीरीज बनानी है तो मतलब चार का क्या होगा? घन, मतलब दो तीन चार, मतलब यहाँ दो का, ये तीन का, ये चार का, और ये पाँच का होगा, ये छः का होगा, ये सात का होगा, और जो आगे जो संख्या आएगी वो किसकी होगी? आठ की। मतलब आठ को तीन बार गुणा करो, क्या करो? आठ को तीन बार गुणा करो, आपके पास आंसर आ जाएगा। तो अट्ठू अट्ठू चौंसठ तो ये हुए, और चौंसठ का आठ में गुणा करेंगे तो आठ चौक बत्तीस हासिल तीन, आठ छः अड़तालीस और तीन कितने हुए? इक्यावन। तो आपका आंसर आ गया पाँच सौ बारह, जो किसमें? ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, इस तरह के क्वेश्चन इस तरह से किए। मैं आपको फिर से कह रहा हूँ कि आप घन और वर्ग याद कर लीजिए अगर आपको परीक्षा में अच्छे अंक मान, अच्छे अंक लाने हैं तो। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन देखिए, नौ व्यक्ति किसी काम को पच्चीस दिन में पूरा करते हैं, ठीक है, हमें कोई आपत्ति नहीं, कर लो। उस काम को यदि पंद्रह व्यक्ति करें तो काम कितने दिन में होगा? बहुत बढ़िया। एक बात बताइए, नौ व्यक्ति हैं या पच्चीस दिन है, तो हम देख लें काम कितना करेंगे। तो नौ व्यक्ति पच्चीस दिन में तो कितना काम करेंगे? पच्चीस दिन में दो सौ पच्चीस। तो टोटल काम कितना कर लेंगे? दो सौ पच्चीस। अब इसी काम को कौन करेंगे? अब पंद्रह, तो पंद्रह का भाग दे दो, आपका आंसर आपके सामने पंद्रह आंसर क्या होगा? पंद्रह। तो आपका आंसर होगा सी। चलिए अगला क्वेश्चन है, एक संख्या का एक संख्या का एक वर्ग। बहुत बढ़िया, मैं फिर से कहूँगा वर्ग और घन याद कर लीजिए। एक संख्या का एक वर्ग डैश अंक के साथ समाप्त नहीं हो सकता। तो देखिए एक का वर्ग एक, दो का वर्ग दो, तीन का वर्ग तीन, चार का वर्ग चार, पाँच का वर्ग, ओ ये क्या बोल रहा हूँ मैं, दो का वर्ग चार, तीन का वर्ग नौ और चार का वर्ग सोलह, पाँच का वर्ग पच्चीस, छः का वर्ग छत्तीस, सात का वर्ग उनचास और आठ का वर्ग चौंसठ और नौ का वर्ग इक्यासी और दस का वर्ग सौ। दस का वर्ग कितना होगा? सौ। अब मुझे बताइए, किसी भी वर्ग को आगे बढ़ाने में हमें एक से दस तक की गिनती देखते हैं। कोई संख्या देखिए, एक से दस तक की जब वर्ग निकालते हैं तो उसी के हिसाब से हम आगे वर्ग निकालते हैं। देखिए छः किसी में आया, यहाँ देखेंगे इनमें जिसमें मैंने अंडरलाइन ये किए हैं, इसमें छः आया किसी में आया है तो ये तो वर्ग में आता है। पाँच आता है, पाँच इसमें आया है। चार आता है किसी में, चार इसमें आता है। तीन आया है किसी में, देखिए अभी तक तीन किसी में नहीं आया, तो आपका आंसर क्या होगा? तीन। मैं आपसे फिर कहूँगा कि वर्ग याद कर लीजिए, रट लीजिए। चलिए इसी के साथ मैं आपसे विदा लेना चाहता हूँ। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू. और आपके साथ इसी साथ बने रहिए और आगे ये सीरीज जारी रहेगी और आप देखते रहिए, जुड़े रहिए Wisdom study के साथ।